Hello everyone, welcome to Easyway. Easyway channel पे आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं I B P S P O, ठीक है, जिसकी वैकेंसी आई हुई है, उसका प्रीलिम्स का सिलेबस क्या होगा, ठीक है, और I B P S P O दो हज़ार उन्नीस में जो हुई थी उसका प्रीलिम्स का कट ऑफ क्या था कैटेगरी वाइज, ठीक है, यानी कि कितनी कट ऑफ गई थी और इसका सिलेबस क्या है। आप लोग सभी जानते हैं कि अगले अक्टूबर में I B P S P O का प्रीलिम्स का एग्ज़ाम है, तो उसके सिलेबस के बारे में अच्छे से हम लोग जान लेते हैं। और फिर लास्ट ईयर कितना कट ऑफ गया था दो हज़ार उन्नीस में, वो भी हम लोग कैटेगरी वाइज, जनरल का कितना गया था, ओ बी सी का कितना गया था, ये सब कैटेगरी वाइज हम लोग देख लेते हैं, देख लेंगे इस वीडियो में। तो सबसे पहले सिलेबस की बात करें तो सिलेबस को स्टार्ट करते हैं हम लोग इंग्लिश से, ठीक है। तो इंग्लिश का सिलेबस आपका है, English language, English language आपका तीस मार्क्स का आएगा, ठीक है। इसका जो सिलेबस आएगा तीस मार्क्स का है, इसमें आपका reading comprehension, cloze test, para jumble jumbles, miscellaneous, fill in the blanks, multiple meaning and error spotting और पैराग्राफ कंप्लीटेशन, ठीक है, कंप्लीशन। ये आपका रहा इंग्लिश का सिलेबस, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं क्वांट एप्टीट्यूड, जो कि पैंतीस नंबर का आएगा, ठीक है। क्वांट एप्टीट्यूड से आपका thirty five question thirty five marks के आएंगे। उसका सिलेबस क्या है, सिंप्लीफिकेशन, ठीक है, profit and loss, mixture and alligation, simple interest, compound interest and, ठीक है, वर्क एंड टाइम, उसका टाइम एंड डिस्टेंस, उसके बाद मेंसुरेशन, मेंसुरेशन सिलेंडर और कोन, कोन स्फीयर, ठीक है, यानी मेंसुरेशन आपका हो गया, सिलेंडर हो गया, कोन से आएगा, स्फीयर से आएगा, ठीक है। डाटा इंटरप्रिटेशन, डाटा इंटरप्रिटेशन भी हो गया आपका। फिर रेशियो, रेशियो एंड प्रोपोर्शन और परसेंटेज, ठीक है। रेशियो एंड प्रोपोर्शन के बाद कौन सा अगला टॉपिक है, परसेंटेज। आगे हम लोग देखते हैं, उसके बाद आपका है नंबर सिस्टम, ठीक है। उसके बाद सीक्वेंस एंड सीरीज आपका है, जिसको हम लोग कहते हैं A P H P G P, ये सब। परमुटेशन, कॉम्बिनेशन एंड प्रोबेबिलिटी, ठीक है, ये आपका है। परसेंटेज, ठीक है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन, ठीक है। तो ये सारा आपका रहा एप्टीट्यूड का, Quantitative aptitude का टॉपिक, ठीक है, सिलेबस टॉपिक वाइज। अब हम लोग जो कि थर्टी फाइव मार्क्स के आते हैं, जिससे थर्टी फाइव मार्क्स के आते हैं। अब हम लोग Reasoning की बात कर लेते हैं, तो Reasoning से भी थर्टी फाइव मार्क्स के आते हैं, ठीक है। तो इसमें आपका Reasoning हो गया logical reasoning, alphanumeric series, banking, ranking, direction, alphabet test, ये सब, डाटा सफिशिएंट, ठीक है, कोड इनक्वालिटीज, सीटिंग अरेंजमेंट, ठीक है, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पजल्स, पजल्स भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है रीजनिंग के टॉपिक पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो। टेबुलेशन, साइलोजिज्म, साइलोजिम, उसका ब्लड रिलेशन, उसका इनपुट एंड आउटपुट। अगला टॉपिक है कोडिंग एंड डिकोडिंग, ये तो सभी जानते होंगे Reasoning में कोडिंग एंड डिकोडिंग होता है। स्टेटमेंट एंड आर्गूमेंट, ठीक है, एनालॉजी, ठीक, ये हो गया आपका Reasoning का पूरा सिलेबस, ठीक है, टॉपिक वाइज। तो Reasoning का हम लोग देख लिया सिलेबस।
ठीक है। Quantitative aptitude का सिलेबस हम लोग देख लिए हैं जो कि थर्टी फाइव मार्क्स, Reasoning भी थर्टी फाइव मार्क्स और इंग्लिश का भी हम लोग सिलेबस देख लिए हैं जो कि तीस मार्क्स है, यानी कि टोटल आपका हंड्रेड मार्क्स का पेपर होंगे, ठीक है। हंड्रेड मार्क्स के पेपर होंगे और हंड्रेड क्वेश्चन रहेंगे, हंड्रेड क्वेश्चन रहेंगे। और टाइम आपके लिए दिया जाएगा, टाइम आपको दिया जाएगा सिक्सटी मिनट, ठीक है। यानी कि सेक्शनल का टाइमर होगा सब में बीस बीस मिनट, यानी कि आपको इंग्लिश के लिए बीस मिनट का टाइम मिलेगा, Quantitative aptitude के लिए बीस मिनट का टाइम मिलेगा और Reasoning के लिए बीस मिनट का टाइम मिलेगा। Sessional cut off sessional timer रहेगा बीस बीस मिनट का, तीनों के लिए आपको मिलेगी। अब हम लोग बात कर लेते हैं कि मतलब कट ऑफ क्या रही थी, ठीक है। दो हज़ार उन्नीस प्रीलिम्स की कट ऑफ क्या थी कैटेगरी वाइज। तो कट ऑफ की अगर जो हम बात करें तो कैटेगरी वाइज, तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे जनरल का कितना कट ऑफ गया था। तो, तो जनरल का कट ऑफ गया था fifty nine point seven five marks out of out of hundred marks, ठीक है। यानी कि हंड्रेड में से आपको लगभग fifty nine point seven five marks गए थे जनरल का कट ऑफ, ठीक है। एस सी की बात करें तो एस सी का आपका कट ऑफ गया था fifty three point five zero, ठीक है। एस टी की बात करें तो एस टी कैटेगरी का जो कैंडिडेट है उनका कट ऑफ गया था forty six point two five zero two five, ठीक है, यानी छियालीस पॉइंट दो पाँच कट ऑफ गया था एस टी कैटेगरी के लिए। O B C O B C category की बात करें तो उनका जो कट ऑफ गया था fifty nine point seven five, यानी कि जनरल और ओ बी सी की ओ बी सी की कट ऑफ सेम गया था, कितना गया था fifty nine point seven five, ठीक है। अब हम लोग बात करें एच आई जिसको कहते हैं हियरिंग इम्पेयर्ड, इनका कट ऑफ गया था इक्कीस पॉइंट टू फाइव यानी twenty one point two five. O C orthopaedical challenges, इनका कट ऑफ गया था forty four point five zero, ठीक है, चौवालीस पॉइंट पाँच। We I visual impaired, इसका गया था इनका गया था fifty two point two five cut off out of hundred, सबका आउट ऑफ हंड्रेड है, ठीक है। अगला है जो I D intellectual disability, ठीक है, इनका गया था बीस ट्वेंटी पॉइंट सेवन फाइव, ठीक है, इनका गया था twenty twenty point seven five. अगला जो कैटेगरी है जो लास्ट ई डब्ल्यू एस, इनका भी सेम कट ऑफ गया था fifty nine point seven five, यानी कि जनरल कैंडिडेट का cut off, O B C candidate का कट ऑफ और ई डब्ल्यू एस का कट कट ऑफ, तीनों का सेम कट ऑफ गया था कितना fifty nine point seven five out of hundred marks, यानी कि हंड्रेड मार्क्स में से fifty nine point seven five marks आपके गए थे, ठीक है। हंड्रेड मार्क्स से fifty nine point fifty nine point seven marks आपके गए थे, ठीक है। कट ऑफ सभी किन के लिए, जनरल कैटेगरी के लिए, ओ बी सी के लिए, ई डब्ल्यू एस, इन तीनों कैटेगरी के लिए इतना कट ऑफ गए थे, ठीक है। ये दो हज़ार उन्नीस की बात है, दो हज़ार उन्नीस की कट ऑफ है। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा, आपको कुछ इससे सीखने को मिला, कुछ आपको जानकारी मिली, तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्या इसी तरह से आपको अपडेट नए नए इन्फॉर्मेशन, नए नए चीज़ आपको मिलती रहेगी जो कि आपकी स्टडी में हेल्पफुल रहेगा, ठीक है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।